बच्चो आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो का पाठ बारा कंचा पढ़ रहे हैं जो की एक कहानी है और इस कहानी को लिखने वाले हमारे कहानीकार हैं टी पद्म नाभन जी बच्चो इस कहानी का प्रथम भाग आप मेरे साथ पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं आज हम कहानी का द्वितिय भाग पढ़ेंगे बच्चो कहानी के पहले भाग में हमने देखा कि एक बालक अपनी कल्पनाओं की दुनिया में ही खोया रहता है पहले वह सियार और कव बच्चो की दुनिया में खो जाता है फिर जैसे ही उसकुल के घंटी की आवाज उसके कानों में पढ़ती है तो बहे भाग कर उसकुल पहुचता है और उसकुल पहुचता है तो बहे उसकुल सबसे लेट पहुचता है देरी से पहुचता है इसके कारण उसे कक्षा में सब से पीछे बैठना पड़ता है बच्चों यह हमने कहानी के पिछले भाग में पढ़ लिया था अब हम कहानी के अगले भाग में उस बालक के बारे में पढ़ेंगे देखेंगे क्या वो बालक कंचे खरीदता है या नहीं खरीदता है और अपनी कल्पनाओं की दुनिया में किस तरहे खोया रहता है सब अपनी अपनी जगे पर है रामन अगली बेंच पर है वह रोज समय पर आता है तीसरी बेंच के आखिर में मलिका के बाद अमू बैठी है जौर्स दिखाई नहीं पड़ता यानि ये जो हमारा बालक है अपू वह कक्षा में आ गया है और कक्षा में आने की बाद उसे कक्षा में सबसे पीछे की बेंच पर बैठना पड़ता है और वह देखता है कि रामन अगली बेंच पर है यानि रामन आगे की बेंच पर बैठा हुआ है क्यों बैठा हुआ है क्योंकि वह प्रती दिन समय पर विध्याले आता है तीसरी बेंच के आखिर में मलिका के बाद अमू बैठी है फिर उसे जॉर्ज का ध्यान आता है लेकिन उसे जॉर्ज कहीं दिखाई नहीं देता लड़कों के भी जॉर्ज ही सबसे अच्छा कंचे का खिलाडी है कोई भी बालक अगर उसके साथ खेलता है तो वह कंचो के गेल में हार जाता है हारने पर योहीं विदा नहीं हो सकता हारे हुए को अपनी बंद मुठी जमीन पर रखनी होगी तब जॉर्ज कंचा चलाकर बंद मुठी के जोड़ों को ही तोड़ेगा जॉर्ज क्यों नहीं आया अरे हां जॉर्ज को बुखार है ना उसे रामन ने यह सूचना दी थी उसने मलिका को सब बताया था जॉर्ज का घर रामन के घर के रास्ते में पढ़ता है अपो कक्षा की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है बच्चों आप लोगों के साथ भी ऐसे ही होता होगा आप लोग भी जब विध्याले जाते होंगे तो आपके घर के आसपास रहने वाले बालक या बालिका आपको बुला कर विध्याले लेकर जाती होगी साथ साथ जाते होंगे अगर आप किसी कारणवश विध्याले नहीं जा रही है तो आप उन्हें सूचना देकर भेजते होंगे ऐसा ही जॉर्ज के साथ हुआ जॉर्ज ने रामन को यह सूचना दी थी और उसने मलिका को सब बताया था जॉर्ज का जो घर है वह रामन के घर के रास्ते में पढ़ता है लेकिन यह जो बालक है अपू उसका कक्षा में बिल्कुल ध्यान नहीं है मास्टर जी उसने हड़ड़ी में पुस्तक खोल कर सामने रख ली रेल गाड़ी का सबक था यानि जो मास्टर जी थे वो रेल गाड़ी का पाठ पढ़ा रहे थे रेल गाड़ी रेल गाड़ी प्रस्ट सैतीस घर पर उसने यह पाठ पढ़ लिया है यानि कि जो यह अप्पू है वो घर पर ही यह पाठ पढ़ कर आया है मास्टर जी बीच में बैट से मेज ठोकते हुए उची आवाज में कह रहे थे बीच बीच में मास्टर जी क्या कर रहे थे बैट से मेज ठोक रहे थे यानि जो उनके हाथ में लकडी का डंडा था उसको बार-बार मेज पर बजा रहे थे उससे मेज बजा रहे थे और कह रहे थे बच्चों तुम ऐसे कईने रेल गाड़ी देखी होगी उसे भाप की गाड़ी भी कहते हैं क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ती से ही चलता है भाप का मतलब पानी से निकलती भाप से है तुम लोगों के घरों के चूले में भी अप् में जो कुछ भी बता रही है उसे सुनकर अपनी कलपनाओं की दुनिया में चला जाता है क्या सोचता है रेल गाड़ी उसने रेल गाड़ी देखी है चुक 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 यही रेल गाड़ी है बहे भाप की भी गाड़ी का मतलब फिर वो सोचते जा रहा है देखो क्या सोचता ह मास्टर जी की आवाज अब कम उची थी बे रेल गाड़ी के हर एक हिस्से के बारे में समझा रहे थे क्या समझा रहे थे देखिए पानी रखने के लिए खास जगे है इसे अंग्रेजी में बॉइलर कहते हैं यह लोहे का बड़ा पीपा है बच्चो देखिए यहीं से हमारे अप्फू की कलपना की दुनिया शुरू हो जाएगी लोहे का एक बड़ा कांच का जार उसमें हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे बड़े आवले जैसे जार्ज जब अच्छा होकर आ जाएगा तब उससे कहेगा उस समय जार्ज कितना खुश होगा सिर्फ बे दोनों खेलेंगे और किसी को साथ खेलने नहीं देंगे उसके चहरे पर चौक का चुकडा आगिरा अनुभब के कारण वहे उठकर खड़ा हो गया मास्टर जी घुसे में है बच्चो क्या होता है रेल गारी जब मास्टर जी समझा रहे होते हैं तो रेल गारी सुनकर वह अपनी कल्पनाओं की दुनिया में चला जाता है और जब उसका ध्यान खुद के ऊपर ही होता है तो जो मास्टर जी है वो पहचान जाते हैं कि अप्पू का ध्यान कक्षा में नहीं है तो वो एक छोटा सा चौक का टुकड़ा उठा कर अप्पू के सिर पर मारते हैं और क्या होता है अप्पू घबरा कर अनुभब के कारण जाता है यानि उसे पता चल जाता है कि मास्टर जी ने देख लिया है कि उसका ध्यान कक्षा में नहीं है और वह क्या देखता है मास्टर जी गुस्से में है अरे तू उधर क्या कर रहा है उसका दम घुट रहा था बोल वह खामोश खड़ा रहा यानि वह चुपचाप और आप उत्तर नहीं देते होंगे तो वो भी आपके पास इस तरह से ही आते होंगे और आपको डाटते होंगे सारी कक्षा सांस रोके हुए उसी तरफ देख रही है उसकी घबराहत बढ़ गई यानि अप्पु है वह घबरा गया उसे डर लगा कि कहीं मास्टर जी पिटाई ना कर दें मैं अभी किसके बारे में बता रहा था करमट मास्टर जी उस लड़के का चहरा देखकर समझ गए उसके मन में और कुछ है यानि मास्टर जी ने जब उसका चहरा देखा तो मास्टर जी पहचान गए कि यह कुछ और सोच रहा है शायद उसने पाठ पर ध्यान दिया भी हो मास्टर जी को लगा कि शायद इसने पाठ पर ध्यान दिया हो इसलिए पाठ से सम्बंदित कोई प्रशन इसके मन में चल रहा हो अगर दिया है तो उसका जवाब उसके मन से बाहर ले आना है इसी में उनकी सफलता है हाँ हाँ बत ड्रणामत Master जी ने देखा अप्पू की जवान पर जवाब था यहनी Master जी देख रहे हैं कि अप्पू कुछ बोलने वाला है हाँ हाँ बहे कापते हुए बोला कंचा क्या बोलाראा अप्पू कापते हुए कंचा कंचा वे सकपका गये यानि कि वे घबरा गए और कक्षा में भूचाल आ गया कक्षा में क्या हो गया भूकंप आ गया मास्टर जी क्या बोले stand up यानि कि खड़े हो जाओ मास्टर सहाप की आँखों में चिनगारियां सुलग रही थी यानि मास्टर जी अतियंत क्रोधित ते अप्पू रोता हुआ बैंच पर चड़ा पड़ोसी कक्षा की टीचर ने दर्वाजे से जांक कर देखा फिर सम्मलित हसी रोकने की पूरी कौशिश करने पर भी बह अपना दुख रोक नहीं सका सुबकता रहा यानि की धीरे धीरे रोता रहा रोते रोते उसका दुख बढ़ता ही गया सब उसकी तरफ देख देख कर उसकी हसी उड़ा रही है रामन मले का सब बच्चों आपकी कक्षा में भी ऐसा ही होता होगा जब आपकी पिटाई पढ़ती होगी या आपको मास्टर जी डाटते होंगे तब कक्षा के सारे के सारे बच्चे मन ही मन हसते होंगे और आपकी हसी उड़ाते होंगे ऐसा ही इस बालक के साथ हो रहा है बैंच पर खड़े खड़े उसने सोचा दिखा दूँगा सबको जार्ज को आने दो जार्ज जब आए जार्ज के आने पर वह कंचे खरीदेगा इन में से किसी को वह खेल नहीं बलाएगा कंचे को देख ये लल जाएंगे यानि इनका मन करेगा क्या मन करेगा इतना खुबसूरत कंचा है हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे बड़े आवले जैसे तब शक हुआ कंचा मिले कैसे क्या मांगने पर दुकानदार देगा जार्ज को साथ लेकर पूछे तो नहीं नहीं दे तो किसी को शक हो तो पूछ लो मास्टर जी ने उस घंटे का सबक समाप्त किया यानि मास्टर जी जो पाट पड़ा रहे थे बहे पाट उन्होंने खत्म किया क्या किसी को कोई शक नहीं अप्पू की शंका अभी दूर नहीं हुई थी यानि अप्पू के मन में जो प्रश्ण थे बहे अभी भी चल रहे थे बहे सोच रहा था क्या जार्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचा नहीं देगा अगर खरीदना ही पड़े तो कितने पैसे लगेंगे मास्टर जी तो पूछ रहे हैं कि अगर किसी को पार्ट समझ में नहीं आया है या पार्ट में कोई परिशानी है तो बच्चों पूछ सकते हो और अप्पू अपनी ही दुनिया में है तो उसे ऐसा लग रहा है कि मास्टर जी उससे यह पूछ रहे हैं कि उसके मन में अगर क खरीदना पड़ा तो कितने पैसे लगेंगे इस तरह के विचार उसके मन में चल रहे होते हैं। रामन ने मास्टर जी से सवाल किया और उसे सवाल का जवाब मिला। अमणी ने शंका का समाधान कराया यानि कि जो उसके मन में प्रश्न था उसका हल करवा लिया। कई छात्रों ने यह दोहराया अप्पू क्या सोच रहे हो मास्टर जी ने पूछा। मास्टर जी को लगा कि अप्पू के मन में भी कोई न कोई प्रश्न है तो वो भी क्या करते हैं। पूछते हैं कि अप्पू क्या सोच रहे हो? पूछलो ना शंका क्या है? मास्टर जी कह रहे हैं कि हाँ भई पूछलो तुम्हें क्या पूछना है? शंका जरूर है. क्या जार्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचे देगा? नहीं देगा तो कितने पैसे लगेंगे? क्य उसके जो मन में सबाल जवाब हैं वो सारे के सारे कंचे के उपर ही चल रहे हैं? क्या सोच रहे हो? पैसे? क्या? कितने पैसे चाहिए? किसके लिए चाहिए? बहर कुछ नहीं बोला. हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे उसके सामने से फिसलते गए यानि उसके सामने से कंचे निकलते जा रहे थे, मास्टर जी ने पूछा, क्या रेल गाड़ी के लिए, उसने सिर हिलाया, बेवकूफ रेल गाड़ी को पैसे से खरीद नहीं सकते, अगर मिले तो उसे लेकर क्या करेगा, यानि मास्टर जी ने उससे पूछा, कि भाई अगर तुम्हें पैसे चाहिए, तो एक बात ये है, कि रेल गाड़ी को हम पैसो से नहीं खरीद सकते, और दूसरी बात, कि अगर वह तुम्हें मिल भी गई, तो तुम उसे लेकर क्या करोगे, फिर वह खेलेगा, जॉर्ज के साथ खेलेगा, रेल गाड़ी नहीं कंचा, चपरासी एक नॉटिस लाया, मास् लेकर आएं हैं, वो ऑफिस में जाकर जमा करा दे, बहुत से छात्र गए, राजन ने जाते जाते अप्पू के पैर में चुकोटी काट ली, यारी अप्पू को भी बता दिया, कि भाई तुमे भी तो फीज जमा करानी है, उसने पैर खीच लिया, उसे याद आया, कि उसे फीज जमा करानी है, पिताजी ने उसे डेड़ रुपया इसके लिए दिया है, उसके पिताजी ने उसे कितने रुपय दिये हैं, फीज जमा करानी के लिए, डेड़ रुपय दिये हैं, उसने अपनी जेब टटोल कर देखा, एक रुपय का नौट और पचास पैसे का सिक्क बच्चो ये जो 50 पैसे का सिक्का है ये बहुत ही पहले चला करते थे अब बर्तमान में चलते नहीं है लेकिन जब ये कहानी लिखी गई थी उस समय 50 पैसे के सिक्के चला करते थे बहे बैंच से उत्रा किधर मास्टर जी ने पूछा उसके कंट से खुशी के बुलबुले उठे यानि उसका जो गला है वहे खुशी के बुलबुले लेकर उठा फीस देनी हैं, फीस मत देना, मास्टर ने कहा बह जजकता रहा, यानि कि वह शर्माता रहा, on the bench, बह बैंच पर चड़कर रोने लगा क्या भविष्य में कक्षा में ध्यान से पड़ेगा, मास्टर जी उससे पुछ रहे हैं, क्या भविष्य में कक्षा में ध्यान से पड़ेगा, ध्यान दूगा वह दफ्तर गया दफ्तर में बड़ी भीड थी क्योंकि सारे के सारे बच्चे जो फीस लेकर आये थे फीस जमा करवा रहे थे बच्चो एक एक करके आओ क्लर्क बाबू बता रही है पहले मैं आया हूँ मैं पहले आया हूँ मेरे बाकी पैसे इस शोरगुल से अप्पू दूर खड़ा रहा रामन ने फीस जमा की मलिका ने जमा की अब थोड़े से लड़के ही बच्चे हैं तो बच्चो आपने देखा कि हमारा अप्पू अपनी कहानियों की दुनिया में कंचे की दुनिया में ही खोया रहता है इसके चलते मास्टर जी उसे सजा भी दे देते हैं उसे बैंच पर खड़ा कर देते हैं लेकिन फिर भी उसके मन में कंचे को लेकर बहुत सारे सवाल रहते हैं, क्या वो कंचे खरीद पाएगा, कितने पैसे लगेंगे, इस तरह के बहुत सारे प्रश्न उसके बालमन में चलते रहते हैं, फिर जब फीज जमा कराने की बारी आती है, तो बहवी फीज जमा कराने जाता है, सारे के सारे बच्चे अपनी फीज जमा करा चुके होत क्या अप्पू भी फीज जमा करा पाएगा या उन पैसों का कुछ और करेगा तो बच्चो यह तो हम कहानी के अगले भाग में पड़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद बच्चो नमस्कार बच्चो